हौसले के तरकस में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो, मगर फिर से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। नमस्कार दोस्तों, आज की इस क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास आपको यहां पर बताने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक रहेगा, हम आपको संस्कृत का टॉपिक बता रहे हैं, Second Grade और रीट दोनों के लिए हमारी ये क्लास चल रही है लगातार। ठीक है, डेली हमारी क्लास होती है, आप इस क्लास से जुड़ सकते हैं, चैनल से जुड़ सकते हैं और हमारे मोबाइल एप्लीकेशन से आप जुड़ सकते हैं। फटाफट देखिए, हमारे मोबाइल एप्लीकेशन का नाम है mission career classes. Mission career classes, आप जाएंगे अभी प्ले स्टोर पर, वहां से डाउनलोड करें और क्लास इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएंगे, टेस्ट आप दे सकते हो, यहां पर आप लाइव क्लास भी देख सकते हो। तो चलिए, आज का हमारा टॉपिक रहेगा अष्टाध्यायी का सामान्य परिचय। सभी लिखें, नोट करें, अष्टाध्यायी का परिचय या सामान्य परिचय। देखिए, आपको ये जो टॉपिक है एक सिंपल टॉपिक लग रहा होगा, लेकिन मित्रों मैं आपको बता दूं कि जितनी भी एग्जाम्स होती हैं, विशेषकर जैसे हम Second Grade की बात कर रहे हैं, चाहे हम फर्स्ट ग्रेड की बात करें, तो इनमें से आपके प्रश्न बनते हैं। ये जो टॉपिक आपको दिख रहे हैं सामान्य से, यहां से आपको निश्चित रूप से प्रश्न बनेगा, क्योंकि यहां पर कुछ कंफ्यूजन है। बहुत सारे हमारे जो साथी हैं उनको यहां पर कई तरह के कंफ्यूजन रहते हैं, जैसे कि सपाद सप्ताध्यायी क्या होता है, त्रिपादी क्या होता है, असिद्ध कौन होता है और क्यों होता है, कितने इसमें मतलब सूत्र हैं, कितने इसमें पाद हैं, कौन सा पाद असिद्ध माना जाएगा और कब माना जाता है। ऐसे कुछ छोटे छोटे यहां पर प्रश्न हमारे दिमाग में घूमते रहते हैं। तो आज मैं यहां पर सब कुछ क्लियर कर दूंगा, उसके बाद में कोई भी प्रश्न आपका अष्टाध्यायी से लेकर के नहीं होगा, चाहे किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर लो, इतना हम आपको विश्वास के साथ कह सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट कर लेते हैं। क्लास से आप जुड़ जाइए, अपने दोस्तों को जोड़ दीजिए, जिससे कि ज्यादा से ज्यादा विद्यार्थी पढ़ेंगे तो ज्यादा से ज्यादा लाभ सबको मिलेगा, क्योंकि ज्ञान को जितना बांटोगे उतना आपको भी मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं अष्टाध्यायी। देखो, पहले इस शब्द को एक बार देख लेते हैं। इसमें आठ अध्याय हैं, ऐसा नाम से पता लग रहा है। तो यहां पर हम इसका विग्रह करके समास देखते हैं सबसे पहले। तो अष्टानाम अध्यायानाम समाहार है, एक बार मैं यहां लिख देता हूं अष्टानाम, आप भी नोट कर लें, अध्यायानाम समाहार है। देखिए, अष्टानाम अध्यायानाम समाहार है, तो समाहार के नाम में आपको पता है और यहां पर संख्या भी है, तो निश्चित रूप से यहां पर द्विगु समास हो जाएगा। तो यहां पर बन जाएगा अष्टाध्यायी। आप चाहे तो यहां लिख सकते हैं। तो यहां पर हमारा द्विगु समास हो जाता है। कौन सा? द्विगु समास। तो अष्टानाम अध्यायानाम समाहार है, द्विगु समास हो जाएगा और आपका जो समस्त पद बनेगा वो बनेगा अष्टाध्यायी। तो ये हो गया कि इसमें आठ अध्यायों का समाहार है। अब आठ अध्याय हम आगे बताएंगे आपको, एक एक अध्याय को स्पष्ट करके बताएंगे कि पहले अध्याय में क्या है, कितने सूत्र हैं, दूसरे में कितने सूत्र हैं, क्या इसमें मैटर दिया गया है, तीसरे में, ऐसे करके सारे अध्याय आपको बताएंगे और किसमें कितने सूत्र हैं, किसमें कौन सा टॉपिक है, ये सब आपको बताया जाएगा। उसके बाद में आपका कोई मैटर बचेगा ही नहीं इसमें से। चलिए अब तो चलिए मित्रों आगे देखते हैं हम, इसमें जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको हम समझते हैं एक एक करके। तो सबसे पहले आप यहां पर देखेंगे, नोट कर सकते हैं आप, व्याकरण का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ कहलाता है ये। आप लिख सकते हैं व्याकरण का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ माना जाता है। कौन? अष्टाध्यायी। यानी कि व्याकरण का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ है और ये मतलब सर्वाधिक लोकप्रिय ग्रंथ भी माना जाता है, सर्वाधिक प्रमाणिक ग्रंथ भी माना जाता है। इसी का सबसे ज्यादा अध्ययन किया जाता है और सबसे ज्यादा वैज्ञानिक माना जाता है ये ग्रंथ, जिसके बारे में आज हम बताएंगे कि वैज्ञानिक क्यों माना जाता है, इसमें क्या ऐसी वैज्ञानिकता है, वो मैं आपको यहां क्लियर करूंगा। उसके बाद में अच्छे से दिमाग में आपको फिट हो जाएगा कि अष्टाध्यायी क्या है और कोई सवाल बनेगा तो निश्चित रूप से आपका सही हो जाएगा। तो पहला व्याकरण का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ है। इसके बाद में इसके अपर नाम, अपर नाम किसके? अष्टाध्यायी की हम बात कर रहे हैं। अपर नाम में हम देखेंगे तो इसके नाम में आप लिखेंगे व्याकरण शास्त्र का आधार ग्रंथ। नोट करें, यहां पर नोट कर लें आप, व्याकरण शास्त्र का आधार ग्रंथ। ठीक है, एक हो गया हमारा अपर नाम व्याकरण शास्त्र, जो, जो भी है हमारा पूरा का पूरा व्याकरण शास्त्र, उसका ये आधार ग्रंथ है। यानी कि जितने भी हमारे व्याकरण के ग्रंथ हैं उन सब का आधार है ये। कौन? अष्टाध्यायी। इसी को आधार बना करके अन्य ग्रंथों की रचना की गई है, चाहे वो व्याख्या ग्रंथ हो सकता है, चाहे कोई भी ग्रंथ हो सकता है, सबका आधार ग्रंथ अष्टाध्यायी को माना जाता है। आगे लिखिए, व्याकरण शास्त्र का सर्वोच्च ग्रंथ माना जाता है ये व्याकरण शास्त्र का सर्वोच्च ग्रंथ माना जाता है। ये दो बात आपको नोट करनी है अपर नाम में। व्याकरण शास्त्र का सर्वोच्च ग्रंथ माना जाता है, सर्वाधिक लोकप्रिय ग्रंथ माना जाता है। अब एक बात और लिखेंगे, इसको हम कहते हैं शब्दानुशासनम। शब्दानुशासनम, देखिए इसको आप नोट कर लें। तो ये तीन हमने आपको अपर नाम में बताए हैं, शब्दानुशासनम व्याकरण शास्त्र का सर्वोच्च ग्रंथ, व्याकरण शास्त्र का आधार ग्रंथ, ये आपको नोट कर लेने हैं। ये बहुत ही मोस्ट लाइनें हैं आपकी, यहां से प्रश्न बनेगा। अब देखो इसके बाद में आपको इसमें जो याद रखना है वो है इसका विभाजन किस तरह से होता है, उसके बारे में आपको हम बताते हैं। पहले तो मैं यहां पर मोटा मोटी बता रहा हूं, यानी कि मेन मेन, जैसे कि इसमें अध्याय की हम बात करें, सबसे पहला है अध्याय। तो अध्याय कितने हैं, नाम से पता लग रहा है आठ अध्याय हैं। कितने? आठ अध्याय हो गए। अब देखो प्रत्येक अध्याय के अंदर चार पाद हैं, ऐसे आप समझो, जैसे आठ अध्याय और प्रत्येक में चार पाद, तो टोटल पादों की संख्या आठ चौका बत्तीस हो जाती है। तो यहां पर अध्याय हो गए, अध्याय के बाद में पाद लिख सकते हैं आप, पाद यानी चरण होता है, तो आठ चौका बत्तीस पाद आपके हो जाते हैं और प्रत्येक आपके अध्याय के अंदर चार पाद आपको मिलेंगे। वो मैं आगे पूरा विभाजन करके बताऊंगा, ठीक है। तो यहां तक आप नोट कर लें, इसको अच्छे से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अपनी नोटबुक में आप नोट्स बना सकते हैं, अच्छे से आपको समझ में आना चाहिए, यही हमारा उद्देश्य है। तो चलिए आगे देखते हैं, इसको एक बार मैं साफ कर देता हूं। तो चलिए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं, आपकी जो क्लास है इसको हम आगे बढ़ा रहे हैं। इसमें अष्टाध्यायी से जो रिलेटेड हमारे और तथ्य हैं उनको जानते हैं। तो यहाँ पर विभाजन की हमने बात बताई थी कि इसमें आठ अध्याय हैं और टोटल पादों की बात करें तो इसमें बत्तीस पाद आपके हो जाते हैं। एक अध्याय में आपको चार पाद इसमें मिलते हैं। अब देखिए यहाँ पर कुल सूत्र वाला एक सवाल भी बनता है, इसमें कई बार एक सवाल बनता है कि कुल सूत्र कितने हैं यहां से, तो इसको आप समझिए एक बार, कुल सूत्र, ठीक है। वैसे तो आपको ये मिलेगा सब जगह कि लगभग चार हजार है, लेकिन एग्जैक्ट कितने हैं वो भी आपको हम बताएंगे। लगभग चार हजार तो है ही, खैर उसमें तो कोई संदेह नहीं है, लगभग चार हजार सूत्र हैं इसमें, ठीक है, ऐसे लगभग चार हजार सूत्र इसके अंदर हैं। अब देखो कुल सूत्र सिद्धांत कौमुदी के अनुसार मैं बता रहा हूं। अब देखो यहां पर मैं कुल सूत्रों की बात कर रहा हूं और ये मैं बता रहा हूं आपको सिद्धांत कौमुदी के अनुसार, सिद्धांत कौमुदी के अनुसार मैं आपको ये फैक्ट बता रहा हूं, ठीक है। अब देखिए यहां पर तीन हजार नौ सौ।
अठहत्तर सूत्र हैं। तीन हजार नौ सौ अठहत्तर तो सूत्र हो गए। इसके अलावा माहेश्वर सूत्र अलग हैं, तो माहेश्वर सूत्रों को इसमें हम यदि प्लस कर लेते हैं तो यहां देखिए ऐसे हम कर लेंगे तीन हजार नौ सौ अठहत्तर और माहेश्वर सूत्र, इन दोनों को यदि हम जोड़ते हैं तो टोटल हमारे हो जाते हैं, देखिए आठ चार बारह और सात और एक आठ और एक नौ और नौ और ये तीन, यानी कि तीन हजार नौ सौ बानवे। ठीक है, ये हमारे सूत्र हो जाते हैं टोटल, और ये हैं सिद्धांत कौमुदी के अनुसार हमारे इसमें संख्या है तीन हजार नौ सौ बानवे सूत्र इसमें स्वीकार किए जाते हैं। किसमें? अष्टाध्यायी में स्वीकार किए जाते हैं। ये फैक्ट आपको ध्यान रखना होगा। क्लियर है सबके? अब चलते हैं आगे, लेकिन यहां पर एक बात और आपको नोट कर लेनी है, वो क्या है देखिए, कुछ जो विद्वान हैं, कुछ विद्वान कुछ विद्वान इस फैक्ट को नहीं मानते हैं, वो तीन हजार नौ सौ संतानवे सूत्र स्वीकार करते हैं। कुछ विद्वान तीन हजार नौ सौ संतानवे सूत्र स्वीकार करते हैं। ठीक है, ऐसे तो ऐसे करके हमारे पास दो फैक्ट हो जाते हैं, लेकिन ज्यादा प्रमाणिक जो फैक्ट है वो ये रहेगा, और इसके अलावा मान लो कुछ इनमें से नहीं आता है तो आएगा लगभग चार हजार सूत्र एग्जैक्ट आएगा, तो आप ये ध्यान रखें। बाकी कुछ विद्वान हैं जो तीन हजार नौ सौ संतानवे मानते हैं, और वैसे फैक्ट आपको हम बता रहे हैं यहां पर सिद्धांत कौमुदी के अनुसार, क्योंकि सिद्धांत कौमुदी एक प्रमाणिक ग्रंथ है हमारा, तो उसके अनुसार जो बताया गया वो हम ज्यादा प्रमाणिक उसको मानेंगे। और चौदह माहेश्वर सूत्र होते हैं तो वो भी इसमें इंक्लूड हैं। तो ऐसे करके तीन हजार नौ सौ बानवे हमारे सूत्र यहां पर आपको स्वीकार करने होंगे। तो यहां तक आपको समझ में आ गया होगा, क्लियर हो गया होगा। अब यहां पर एक दो फैक्ट और है वो हम जानते हैं। देखिए यहां पर प्रथम सूत्र कौन सा है, एक सवाल बनता है यहां से, एक दो बार पूछा गया है ये प्रथम सूत्र कौन सा है हमारे अष्टाध्यायी का, और एक बनता है अंतिम सूत्र। ये दो सवाल हमारे बन जाते हैं सीधे सीधे, क्योंकि ये पूछ लिए गए हैं इसलिए। तो प्रथम सूत्र जो है वो तो है वृद्धिरादैच, वृद्धिरादैच, ये तो हमारा प्रथम सूत्र है दोस्तों। और अंतिम सूत्र जो है सबसे छोटा है ए ए, ये हमारा प्रथम सूत्र, ये प्रथम सूत्र वृद्धिरादैच और अंतिम सूत्र हो गया ए ए, ठीक है, अ अ। इस तरह से आपको ये फैक्ट ध्यान रखने होंगे। क्लियर है यहां तक? अब यहां तक कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। एक बात और ध्यान रख लो आप, सर्वाधिक जो सूत्र हैं यहां पर मैं बता रहा हूं आपको, सर्वाधिक सूत्र, सर्वाधिक सूत्र आपको मिलेंगे अष्टाध्यायी में, वो मिलेंगे अध्याय नंबर छह में, अध्याय नंबर छह के अंदर, ठीक है। और सबसे कम सूत्र जो मिलेंगे वो अध्याय नंबर दो में मिलेंगे, न्यूनतम।
न्यूनतम सूत्र वो मिलेंगे आपको अध्याय दो में, ठीक है। ये दो फैक्ट और ध्यान रखने हैं। सर्वाधिक जो सूत्र आपको मिलेंगे अध्याय छह में मिलेंगे, न्यूनतम सूत्र मिलेंगे आपको अध्याय दो में। मैं आपको एक बार पूरा विवरण बताऊंगा यहां पर अध्याय एक से लेकर के आठ तक, और प्रत्येक अध्याय में कितने सूत्र हैं वो भी बताऊंगा। इसके अलावा उस अध्याय में क्या प्रतिपाद्य विषय वस्तु है वो भी मैं आपको यहां पर बता दूंगा, जिससे आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। अब यहां तक आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। हम आगे बढ़ते हैं, इसको साफ कर देते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अब आगे देखते हैं। इसमें जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो वैज्ञानिकता जिसमें छुपी हुई है वो तथ्य मैं आपको बताने वाला हूं। यहां पर देखिए, इसका मैं एक बार विभाजन आपको वैज्ञानिक रूप में करता हूं। देखिए सबसे पहले आप देखो, इसमें आपको पता है कि आठ अध्याय हैं, तो मैं देखो यहां लिख रहा हूं एक अध्याय, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांच, छह, सात और ये आठ। ये आठ अध्याय हो गए इसमें टोटल, ठीक है। और आपको हमने ये भी बताया था, देखो मैं एक बार यहां नोट करता हूं, अध्याय कितने हैं? आठ, ठीक। और एक अध्याय में कितने पाद हैं? एक अध्याय बराबर चार पाद, ठीक। अब टोटल पाद कितने हो गए? कुल पाद बत्तीस हो गए। ये फैक्ट आपको हम बता चुके हैं। अब मैं यहां पर इस बात को यहां इस तरह से लिख के बता रहा हूं, देखो, देखिए आप, यहां पर मैं प्रत्येक अध्याय के अंदर चार चार पाद बना रहा हूं, जिससे कि आपको इसकी जो वैज्ञानिकता है वो अच्छे से समझ में आए कि इसमें क्या सिस्टम है। आज तक आपको नहीं समझ में आया होगा तो आज गारंटी से समझ में आएगा। ये हम आपको पूरी ईमानदारी विश्वास के साथ में कह रहे हैं। बस एक बार ये वीडियो देख लेना, उसके बाद में आपको जो चीज आज तक समझ में नहीं आई वो आज आ जाएगी, ठीक है। तो एक अध्याय में कितने पाद हैं? चार। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ये हमारा पहला अध्याय, तो टोटल कितने पाद हो गए? चार। दूसरा अध्याय पाद कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार। तीसरे में एक, दो, तीन, चार। इसमें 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 एक, दो, तीन और चार, ठीक है। ऐसे करके आपको ये समझ लेना है। तो ऐसे करके आप ये भी सभी पादों को जोड़ लेते हैं तो आपके बत्तीस हो जाते हैं, और हमारे ये अध्याय आपके टोटल आठ हैं। तो यहां अब देखो आगे का क्या हम आपको बताने वाले हैं। देखो यहां पर इसका जो विभाजन है वो दो प्रकार से होता है। अष्टाध्यायी का जो विभाजन है, इसका जो विभाजन होगा वो दो प्रकार से होगा। इसका जो विभाजन है वो दो प्रकार से होगा। कितने प्रकार से? दो प्रकार से। कैसे होगा? एक तो होता है इसका विभाजन सपाद सप्ताध्यायी, ठीक है। एक तो सपाद सप्ताध्यायी, इसका एक विभाजन होता है, और दूसरा विभाजन होता है त्रिपादी। देखिए त्रिपादी और सपाद सप्ताध्यायी, इसके दो प्रकार से विभाजन यहां पर हम आपको बता रहे हैं। अब देखिए यहां पर सपाद सप्ताध्यायी क्या है। देखो पहला अध्याय, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवा और सातवां, ये आपके सात अध्याय हो गए टो, टोटल सात अध्याय। अब इसमें जो आठवां अध्याय है इसमें से एक पाद को हम लेंगे, एक पाद। देखो एक अध्याय में चार पाद हैं, यानी कि एक में से चौथा हिस्सा हम इधर ले रहे हैं सात के साथ में, यानी सात वाले के साथ में ले रहे हैं यहां पर पहला अध्याय। तो यहां पर देखिए हमने ये पहला जो पाद है आठवें अध्याय का वो हमने सात में ले लिया, यानी सात वाले अध्याय के साथ में उसको जोड़ लिया है। तो यहां पर आप देखेंगे तो यहां देखो सात अध्याय तो पूरे हो गए और एक हमने उधर से ले लिया आठ अध्याय में से, तो यहां पर हो जाएंगे आपके सवा सात, एक बटे चार। तो ये टोटल आपके जो अध्याय हो गए वो कितने हो गए, सवा सात अध्याय हो गए। ये बात आपको समझ में आई कि नहीं बताइए। देखिए ये आपके सात हो गए और इसमें से जो आपको हमने एक पाद लिया है केवल, यानी चार में से एक ले लिया, तो सिंपल है कि वो सवा हो जाएगा। हम दो लेते तो आधा हो जाता, और तीन लेते तो पौने हो जाता, और चार लेते तो पूरा ही हो जाता वो तो। तो यहां पर सात बटे सात सही एक बटे चार का मतलब सवा सात हो गया। इसको कहेंगे हम सवा सात अध्याय, सवा सात, सवा सात अध्याय, ठीक है। इसको हम सवा सात अध्याय को, सवा को संस्कृत में सपाद बोलते हैं, सपाद, सपाद यानी सवा, तो सपाद सात को सप्त अध्यायी, सपाद सप्त अध्यायी, ये तो है सपाद सप्त अध्यायी। तो सपाद सप्त अध्यायी का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि Ashtadhyayi के सात और आठवें का एक जो पाद है, इन सबको मिलाकर के एक नाम दिया गया है, उसका नाम है सपाद सप्त अध्यायी। क्लियर? अब लास्ट में आपके केवल तीन पाद बचे, कितने? तीन, यानी आठवें अध्याय का दूसरा पाद बच गया, तीसरा पाद बच गया और चौथा पाद बच गया। यहां पर केवल और केवल आपके तीन पाद और बचे हुए हैं। कितने? तीन। अब इन तीनों का अलग नाम होगा, क्या नाम होगा वो आपको यहां हम बता रहे हैं। देखिए मैं आपको यहां बता देता हूं, इस जगह आप अच्छे से समझ लेना। इनका अलग नाम रहेगा और वो नाम रहेगा त्रिपादी।
देखो त्रिपादी कहलाते हैं ये, यानी तीन ही पाद हैं इसलिए त्रिपादी हो गया। यहां पर आपके 29 पाद हो गए टोटल। यदि हम पाद गिने यहां पर तो सात चौका अट्ठाईस और आठवें अध्याय का एक पाद, तो टोटल यहां पादों की संख्या हो जाती है आपकी 29। कितनी हो जाती है? 29। 29 तो यहां हो गए और इधर आपके कितने पाद बचे? तीन पाद। कितने हो गए? तीन पाद। और देखो 29 और तीन कितने हो गए टोटल? 32 हो गए। तो ऐसे करके यहां पर दो जगह डिवाइडेशन हो चुका है। अब ये डिवाइडेशन आपको समझ में आया या नहीं आया, आप ये बताएं कमेंट करके। और इसमें यदि कोई डाउट है, कोई सवाल है तो वो भी आप बता सकते हैं। ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये आगे जाके आपको काम आएगा सब जगह पर। संधि पढ़ोगे तो काम आएगा, प्रत्यय, समास आदि जो टॉपिक आप पढ़ते जाओगे वहां सब जगह ये काम आपके आएगा और यहां से सवाल भी बन जाता है आपका। ठीक है, अब देखो यहां पर आगे हम जो बताने वाले हैं वो क्या मामला है, सुनिए। इसमें यह कह रहे हैं कि जो हमने दो तरह से इसका विभाजन किया है, इसमें आप ये मानिए कि एक तो हो गया सपाद सप्ताध्यायी। देखो मैं यहां लिख रहा हूं सपाद सप्ताध्यायी, ठीक है, ऐसे एक तो ये हो गया। दूसरा दूसरा हो गया आपका त्रिपादी, त्रिपादी। अब यहां दो प्रकार से विभाजन हो गया। अब इसमें आप देखेंगे तो सपाद सप्ताध्यायी जो हमारे स्टार्टिंग वाले हैं इनको हम कहेंगे आ, सिद्ध। क्या कहेंगे? सिद्ध। ऐसे समझो आप इसको, सिद्ध, और ये हैं आपके असिद्ध। इस तरह समझो आप। मान लो आपसे कहें कि अष्टाध्यायी में कौन से पाद असिद्ध माने जाते हैं, तो आपके तीन पाद असिद्ध माने जाते हैं, आठवें अध्याय के दूसरा पाद, तीसरा पाद और चौथा पाद। और सिद्ध माने जो सिद्ध जो माने जाते हैं वो आपके स्टार्टिंग वाले सारे ही पाद हैं, यानी कि सात अध्याय तक तो पूरे हो गए और आठवें अध्याय का एक पाद आपका उसमें माना जाता है सिद्ध के अंदर। क्लियर है? इस तरह से आपको ये समझना है। अब देखो इसमें आप कोई डाउट हो तो आप बता सकते हैं। देखिए तो देखिए दोस्तों यहां पर आपको समझ में आ गया हो कि सिद्ध क्या है, असिद्ध क्या है। यहां कोई डाउट आपके यदि दिमाग में चल रहा है तो आप पूछ सकते हैं, आप कमेंट करके आप सवाल करिए। तो देखिए यहां पर सिद्ध आपको समझ में आ गए, 29 पाद तो सिद्ध हैं और तीन जो हमारे लास्ट हैं वो असिद्ध हैं। अब यहां पर जो मैं आपको बता रहा हूं वो सुनिए आप यहां पर। अब इसको हम कह सकते हैं, देखो मैं ऊपर लिख रहा हूं एक बार, इसको और मैं सरल करता हूं, देखिए आपके लिए और सरल तरीका से बता रहा हूं यहां पर, जिससे और अच्छे समझ में आएगा आपके। यहां पर जो 29 पाद हैं हमारे, 29 पाद, उनको क्या नाम दिया? सवा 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 सात अध्याय, यानी सपाद सप्ताध्यायी इनको कहते हैं। यहां लिख लो, चलो, सपाद सप्ताध्यायी ये इनको हम कहते हैं, ठीक है। और फिर यहां पर पाद हमारे कितने? तीन, इनको क्या कहा? त्रिपादी। अब इनके लिए मैं यहां नाम दे रहा हूं, इनको एक को तो सिद्ध कहा मैंने, एक को असिद्ध कहा।
सिद्ध और असिद्ध। तो यहां पर एक दूसरा नाम और सुन लो आप, जो आपके हमें हमेशा समझ में आ जाएगा। इनको हम कह सकते हैं ट्रेंड डॉक्टर। क्या कह सकते हैं? ट्रेंड डॉक्टर। सिद्ध वालों को क्या कह सकते हैं? ट्रेंड डॉक्टर, ठीक है, ट्रेंड डॉक्टर इनको हम कह सकते हैं। अब ये जो असिद्ध हैं त्रिपादी वाले, इनको हम कह सकते हैं झोला छाप, यानी अनट्रेंड, झोला छाप डॉक्टर, जो अनट्रेंड होते हैं, ठीक है। ये आप इससे क्या है, थोड़ा सा आसानी हो जाएगी आपको समझने में। यहां पर ट्रेंड 29 है और झोला छाप यानी कि अनट्रेंड जो है, प्रशिक्षण जिनको नहीं है, ऐसे ही काम कर रहे हैं, वो केवल 3 हैं, ऐसे आप समझो। अब आप ये बताइए, जब दोनों का कहीं पर एक जगह काम आ जाए, यानी कि जैसे कोई बीमार हो गया व्यक्ति, अब उस जगह पर दोनों ही डॉक्टर आ जाते हैं, यानी ट्रेंड भी आ जाते हैं और अनट्रेंड भी आ जाते हैं, यानी झोला छाप भी आ जाते हैं। तो ये बताइए आप, वहां पर ज्यादा प्रमाणिक कौन होगा, ज्यादा उसको सही किसको माना जाएगा, वैलिड कौन माना जाएगा, वहां पर किसकी बात ज्यादा मानी जाएगी, आप बताइए खुद ही। तो वहां मानी जाएगी ट्रेंड डॉक्टर की, झोला छाप की बात नहीं मानेंगे। ये आप जानते हैं इस बात को, झोला छाप की कोई बात नहीं मानेगा। तो इसका मतलब सीधा सा ये हुआ, आप इस बात को नोट कर सकते हैं कि एक साथ दोनों काम प्राप्त होने की स्थिति में, जब एक साथ दोनों काम प्राप्त हो जाएं तो, ठीक है, लिखो आप इस बात को, एक साथ दोनों काम प्राप्त होने की स्थिति में सवा सात अध्यायी अर्थात सपाद सप्त अध्यायी का जो कार्य है वो ही मान्य होता है। सवा सात अध्यायी का काम ही मान्य होता है, यानी 29 पाद का काम मान्य होगा। ये जो 3 हैं ये असिद्ध हैं, ये झोला छाप डॉक्टर हैं, इनका काम मान्य नहीं होगा, असिद्ध हो जाएगा। ये आपको समझ में आई कि नहीं बात? इनका काम असिद्ध हो जाएगा, ये आपको यहां तक समझ में आना चाहिए मैटर। अब बताइए यहां तक कोई प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं। अब मैं इस बात को एक उदाहरण से लेके समझाऊंगा आपको, उससे आपको ज्यादा समझ में आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ये जो 29 हैं यहां तक के, इन 29 की नजर में ये 3 पाद जो हैं ये कोई काम के नहीं है, मतलब इनके नजर में ये झोला छाप हैं, ऐसे इनकी नजर में है ये 29 डॉक्टर तो ट्रेंड है भाई, इनने ट्रेनिंग ली है, पूरी पढ़ाई करी है और ये ऐसे ही बने हुए हैं, तो इनकी नजर में ये क्या है, काम चलाऊ, ठीक, असिद्ध है ये। जब ये नहीं होंगे तो इनका काम खूब चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है ऐसे। लेकिन जब दोनों एक साथ आ गए तो फिर इनकी कोई नहीं सुनेगा, इनकी इनकी सुनेंगे सब लोग, इनकी सुनेंगे ऐसे। बस यही तो बात हम समझा रहे हैं। अब एक उदाहरण से मैं आपको समझाता हूं इसको कि उदाहरण में कैसे इस बात को हम सीखेंगे। तो इसको आप देख लो, लिख लो एक बार, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, फिर मैं आगे बता रहा हूं। तरीका से मैं समझाने का प्रयास करता हूं। यहां पर देखिए, अभी हमने आपको बताया कि चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, ठीक है। ये जो अध्याय हमने आपको बताए यहाँ पर देखिए, इसमें यहाँ तक हो गए और इसमें जो आपके चार पाद थे, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, ठीक है। इसमें से एक जो पाद है आपका इधर आ जाता है तो यहाँ पर आपके सवा सात हो जाते हैं, यहाँ से एक पाद हट जाएगा, तो यहाँ पर केवल आपको तीन, दो, तीन, चार बचेंगे, ठीक है। अब देखो इसका थोड़ा सा अलग मामला रहेगा। अब देखो इनमें एक सिस्टम है, इनमें सिस्टम क्या है वो समझो आप। पहले से बाद वाला बलवान होता है। यहां पर जो अध्याय है, जैसे ये पहला अध्याय, ये दूसरा अध्याय, तो ये पहला अध्याय जो है, ये पहला अध्याय देखो, पहला अध्याय से दूसरा वाला बलवान होगा, यानी पहले से बाद वाला बलवान होता है। एक बात तो ये समझो आप, पहले से बाद वाला बलवान होता है, ये सिस्टम है इसका, ठीक है। तो यहां पर पहला हो गया, पहले से भी ताकतवर दूसरा है, दूसरे से भी ताकतवर तीसरा है, तीसरे से भी ताकतवर चौथा है, चौथे से भी ताकतवर पांचवा है, पांचवे से भी ताकतवर छठवां और छठवें से भी ताकतवर सातवां है। देखो आप इस तरह से, ये देखिए आप समझे बात को, ये सिस्टम आपको समझ में आया कि नहीं। यहां पर ये सिस्टम है कि पहले से जो बलवान आपका दूसरा होगा, दूसरे से बलवान तीसरा, तीसरे से बलवान चौथा, चौथे से पांचवा, पांचवे से छठवां, छठवें से सातवां बलवान होगा। इनमें ये क्रम चलता है, ठीक। जबकि यहां पर अलग मामला है। यहां पर क्या है, पहले वाले सूत्र से बाद वाला सूत्र ज्यादा कमजोर होता है। यहां पर कैसे देखो, यहां पर जैसे मान लो आपका पहला पाद है, पहला पाद इसमें है नहीं तो दूसरा पाद मिलेगा, फिर तीसरा पाद मिलेगा, फिर आपको चौथा पाद मिलेगा। ऐसे आप इसमें समझिए, ठीक है। तो यहां पर आप लिख लीजिए, इस जगह पे बता रहा हूं मैं, इसमें क्या लिखना है, पहले वाले सूत्र से, पहले वाले सूत्र से बाद वाला सूत्र, बाद वाला सूत्र ज्यादा कमजोर होता है। देखिए कहने का मतलब है ये तो असिद्ध है ही, यानी ये तो ट्रेंड तो है ही नहीं, झोला छाप है ये तो। तो यहां पर अब झोला छाप डॉक्टर है, मान लो अनट्रेंड डॉक्टर हैं और चार को खड़ा कर दिया, यानी तीन को खड़ा कर दिया। यहां पर देखियो ये तीन डॉक्टर खड़े हैं भाई, ठीक है, ये तीन डॉक्टर खड़े हैं यहां पर, ऐसे आप समझिए, ठीक है। ये डॉक्टर नंबर दो, ये तीन और ये चार, इनकी ये क्रम से हैं, इनकी जो सीरीज सीरीज है वो क्रम से है, यानी कि ये जो है ये भी अनट्रेंड है, लेकिन इससे ज्यादा ये अनट्रेंड है और इससे भी ज्यादा ये अनट्रेंड है। अब बताइए आपको कौन सा चाहिए, आपको ये वाला चाहिए ये तो ठीक है भाई, अनट्रेंड तो है लेकिन थोड़ा सा ठीक ठाक है, ये इससे भी ज्यादा अनट्रेंड है और ये इससे भी ज्यादा अनट्रेंड है। तो इसका मतलब सीधा सीधा क्या हुआ आप बताइए, आप आपकी समझ में क्या आया इसमें? ये मतलब हुआ कि सबसे ज्यादा जो कमजोर है वो कौन सा होगा? वो होगा बेचारा चौथे नंबर का, सबसे ज्यादा कमजोर। ठीक, सबसे ज्यादा कमजोर ये होगा। और उनतीस पादों में बताइए पहले नंबर का सबसे कमजोर माना जाएगा, क्योंकि पहले से दूसरा ताकतवर, दूसरे से तीसरा ताकतवर, तीसरे से चौथा ताकतवर, फिर पांचवा, छठवां, सातवां ताकतवर हुआ, तो ये सबसे कमजोर होगा इसमें उनतीस पादों में। और यहां पर त्रिपादी के अंदर चौथे नंबर वाला सबसे कमजोर होगा। बात क्लियर हुई कि नहीं? अब मैं इसको एक बार लिख देता हूं यहां पर, दो इससे आपको थोड़ा सा क्या याद करने में दिक्कत नहीं आएगी। देखिए यहां पर आप लिख सकते हैं, यहां देखो मैं यहां लिख देता हूं इस जगह पर, यहां से यहां से एक बात तो यह लिखनी है कि सबसे ज्यादा बलवान कौन सा है, सबसे बलवान, सबसे ज्यादा बलवान, ठीक है, सबसे ज्यादा बलवान। तो आप बताइए सबसे ज्यादा बलवान इन तीनों में बताओ आपको, तीनों में कौन होगा? तो दो नंबर का पाद होगा। सिंपल सी बात है, हमने कहा कि ये ठीक ठाक है भाई, इससे ज्यादा आपको अनट्रेंड चाहिए तो ये लो, और बिल्कुल ही आपको एन चाहिए कि झोला छापे कत्ते बिल्कुल कुछ भी नहीं आता उसको, तो चार नंबर वाले को ले जाओ, ठीक है, ऐसे। तो अब बताइए मतलब ऐसे मानो कि कम बलवान, कम बलवान, तो ये आपका तीन नंबर हो गया। और सबसे कम बलवान, सबसे कम बलवान बिल्कुल एकदम जीरो, वो है आपका चार नंबर। तो ये आपको बात समझ में आ गई होगी, क्लियर यहां तक? देखिए ये जो फैक्ट हैं, छोटे छोटे फैक्ट आपको दिख रहे होंगे, लेकिन यहां से जब प्रश्न बनेगा तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, इसलिए मैं आपको सरल तरीका से बता रहा हूं, बिल्कुल एक प्रैक्टिकली ढंग से आपको समझा रहा हूं, जिससे आपको ये दिक्कत बिल्कुल भी नहीं आए, इसमें कोई तरह की समस्या नहीं आए आपको, ठीक है। अब देखो यहां पर एक बात आपको समझ में आ गई होगी कि सवा सात अध्याय के प्रति त्रिपादी सूत्र असिद्ध माने जाते हैं, ये वाले सूत्र असिद्ध माने जाते हैं। जैसे एक उदाहरण देखो, यहां पे मैं एक आपको उदाहरण देता हूं कि किस तरह से यहां असिद्ध माना जाता है। तो देखो एग्जाम डेट का मैं उदाहरण दे रहा हूं आपको। जैसे मान लो गवर्नमेंट ने तेईस चौबीस तारीख यहां पर एग्जाम डेट फिक्स करी है रीट की, ठीक है। अब मान लो दस दिन बाद में रीट की डेट चेंज हो जाती है, जुलाई से चली जाती है अगस्त में, मान लो ये चली जाती है अट्ठारह अगस्त, ठीक है, और उन्नीस अगस्त मान लो सपोज। तो आप बताइए कौन सी डेट को मानोगे आप? ज्यादा कौन सी वैलिड हुई? तो ज्यादा बलवान कौन सी हुई? ये वाली बलवान हुई। क्या आप तो ये कहोगे हमें तो तेईस जुलाई को एग्जाम देना है, भाई आपकी बात नहीं मानेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो बाद में अपडेट करके आदेश दिया है वो ज्यादा सर्वमान्य होगा।
ये है आपका यहां सिस्टम। हमने कहा कि पहले जो ऑर्डर आ गया यहां पर ठीक है, बिल्कुल वैलिड है, लेकिन जब दूसरा आ गया अपडेट होके तो ये वाला वैलिड नहीं रहेगा, फिर दूसरे नंबर का माना जाएगा। इस तरह से 23 तारीख वाला नहीं माना जाएगा, ये अगस्त वाली तारीख मानी जाएगी। और अगस्त में भी उन्होंने चेंज कर दी तारीख, सितंबर में पहुंचा दी, तो सितंबर वाली वैलिड होगी। तो यहां पर हो गया कि यहां पहले वाला बाद वाला, जो पहले वाले से बाद वाला बलवान होता है, तो यहां पर बाद वाला जो ऑर्डर आएगा वो ज्यादा बलवान माना जाएगा। ऐसे शादी का कार्ड आया आपका किसी का, उसमें लिखा हुआ है कि सभी घर के मेंबर पधारें या सभी परिवार के सदस्यों को आना है। फिर कोई व्यवस्था उनकी बैठी नहीं होगी तो उसमें उन्होंने मैसेज करके लिखा कि केवल पुरुष पधारें, फिर उसमें लिखा कि घर का केवल मुखिया ही आए। तो बताइए आप कौन सी बात मानोगे? आप लास्ट वाली बात माननी पड़ेगी भाई, अपडेट करके जो बात है वो बलवान है, उसमें ज्यादा ताकत है, तो उस बात को मानेंगे। लेकिन आप तो कह रहे हैं कि हम तो पहुंच ही गए रास्ते में, उसके घर के पास में ही पहुंच गए, तो वो एक अलग मैटर है। आप जिम के आओ, फिर तो खाना खा के वापस आओ, फिर वहां नियम नहीं चलेगा ये, ठीक है। ऐसे तो बताइए यहां तक क्लियर है सब कुछ? आपको ये बात समझ में आ गई होगी अच्छे से। अब एक उदाहरण और ले लेता हूं मैं, मैं इसको मिटा देता हूं, ठीक है। चलो यहां से मिटा देता हूं मैं इसको, एक उदाहरण से मैं आपको समझा रहा हूं इसी चीज को, तो उससे क्या है थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा हमेशा के लिए। आप फर्स्ट ईयर की तैयारी करो चाहे सेकंड की करो, किसी की भी तैयारी करो, आपको फिर कंफ्यूजन नाम की कोई चीज रहेगी नहीं कभी भी। मैं एक उदाहरण दे रहा हूं यहां पर देखिए, हरे धन ई है, ये एक उदाहरण है हमारे पास, हरे धन ई है। अब यहां पर क्या है, आपका आय आदेश हो जाता है एच ओ आई वाई आप हमारे आयादि संधि के अनुसार। देखिए आपका सूत्र है एच ओ आई वा याव है, ठीक है। इस सूत्र से यहां पर ए के स्थान पर आयादेश हो जाएगा, सिंपल। यहां देखिए, यहां देखो हर आय और ई है, ये स्थिति बन गई आपकी, इससे आयादेश हो गया आपका, ठीक। अब यहां देखिए एक सूत्र और लगता है, अब पहले इसको मैं बना लेता हूं, इस, इस तरह से बन जाएगा। ये रे जो हलंत दिख रहा है इसमें ए मिल जाएगा और इधर आपका ये इस तरह है ही, हर हर ए, य और ई है, इस तरह से कंडीशन बन गई। अब इस कंडीशन में यहां पर एक सूत्र काम करता है, लोप है शाकल्यस्य। यदि आपने पढ़ा होगा तो याद रहेगा, लोप है शाकल्यस्य है। ये शाकल्य ऋषि के मत में ये और वे का लोप करता है, ठीक है, ये और वे का लोप करता है शाकल्य ऋषि के मत में। तो यहां पर इस सूत्र के अनुसार यहां पर ये का लोप हो रहा है। जैसे ये का लोप हुआ तो ये बन जाएगा हर ई है, इस तरह से, ठीक है। अब जैसे ही यहां पर लोप होता है और ये कंडीशन आ जाती है, यहां पर तुरंत एक सूत्र काम करने लगता है। यहां पर एक सूत्र और प्राप्त हो जाता है और वो है आद गुण है, आद गुण है। देखिए आद गुण है सूत्र काम करता है यहां पर।
समझे बात को? आद गुण है। तो आद गुण ये कह रहा है कि भाई यहां गुण संधि हो जाएगी, तो यहां पर ए है, इधर ई है, तो यहां पर गुण आदेश हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? बिल्कुल हो जाएगा। तो फिर यहां गुण आदेश हो जाएगा तो ई के स्थान पर ए बन जाएगा, तो बनेगा हरे है, जो कि अशुद्ध रूप है, गलत रूप बन जाएगा। अब क्या करें फिर भाई, किसकी बात माने, क्या करें क्या नहीं करें, ये स्थिति बन गई आपकी। अब यहां पर यह बात समझनी है आपको कि हमें कौन सा काम करना है और कौन सा नहीं करना है। अब इसके लिए हम देखेंगे ये वाला सिस्टम। हमने कहा कि जो स्टार्टिंग वाले 29 पाद हैं, इनकी दृष्टि में ये तीन पाद हैं जी असिद्ध हैं, इनका काम ये नहीं मानते, असिद्ध है ऐसे मानो। तो यहां पर जो लोप शाकल्य से आपका सूत्र है, इस लोप शाकल्य से सूत्र की लोकेशन बताता हूं मैं आपको। इसकी लोकेशन है आठ तीन उन्नीस, आठ तीन उन्नीस, आठ तीन उन्नीस का मतलब है कि ये आठवें अध्याय का है, उसमें तीसरे पाद का है और 19 नंबर का सूत्र है। ये आपको समझना है। ये लोप शाकल्य की लोकेशन बता रहा हूं मैं आपको। आठवें अध्याय का सूत्र है, यानी यहां का सूत्र है आठवें अध्याय का, और तीसरे पाद में सूत्र बैठा हुआ है यहां पर, समझ रहे हैं ना, इस जगह बैठा हुआ है। तो हमने कहा कि भाई ये तो कमजोर वाले हैं, ठीक है, ये असिद्ध वाले हैं, तो तीसरा है, और इसमें भी सूत्र है आपका 19 नंबर का। एक तो ये बात। अब दूसरा मैं लोकेशन बता रहा हूं, आदगुण की लोकेशन। आदगुण की लोकेशन है छह एक सत्यासी, छह एक सत्यासी। देखिए ये आपका छठवें अध्याय का है। अब छठवां अध्याय आपका ये रहा, छठवां अध्याय तो आपका उसमें आता है सिद्ध में, यानी कि जो ट्रेंड डॉक्टर हैं उनमें आता है। छठवें अध्याय का पहला पाद है, उसमें आपका सत्यासी नंबर का सूत्र है ये। अब बताइए दोनों की लोकेशन समझ में आ गई आपको। अब दोनों एक जगह काम कर रहे हैं, एक साथ काम कर रहे हैं। मैंने आपसे कहा कि जब दोनों का काम एक साथ प्राप्त हो जाए तो वहां पर त्रिपादी का काम असिद्ध माना जाएगा, त्रिपादी वाला काम असिद्ध हो जाएगा। तो यहां पर त्रिपादी कौन हुआ? लोप साकल्य त्रिपादी हुआ। ये त्रिपादी का है सूत्र, देख लो आप, ये त्रिपादी में से आया कि नहीं आया है। और ये वाला सूत्र कहां से आया? यहां से आया है। ये बात समझ में आनी चाहिए आपको, इसलिए मैंने उदाहरण दिया ये, ठीक। तो यहां पर असिद्ध हो जाएगा ये वाला काम, यानी कि यह का जो लोप है वो असिद्ध हो जाएगा। यह का लोप असिद्ध होने के कारण यहां पर गुण नहीं होगा, यहां गुण नहीं होगा, क्योंकि यह काम असिद्ध हो गया इसकी दृष्टि में। आद गुण की दृष्टि में यह ट्रेंड डॉक्टर है, और ट्रेंड डॉक्टर से पहले ही, आने से पहले ही कोई दूसरा डॉक्टर आया झोला छाप, वो ये का लोप कर गया।
जब ये आया, आदगुण नामक डॉक्टर आया, इसने देखा कि भाई ये का लोप कर दिया, तो इसने देखा कि ये तो अनट्रेंड डॉक्टर है, इसकी बात हम मानते ही नहीं है, ये तो हमारी दृष्टि में असिद्ध है, तो ये असिद्ध मान लिया इसको। इसका मतलब लोप नहीं हुआ इसकी दृष्टि में, असिद्ध मान लिया। इसका मतलब यहां पर उसको यह दिख रहा है अभी भी, उसने इंजेक्शन तो लगा दिया लेकिन उसकी दृष्टि में नहीं लगाया उसने, ऐसा मान रहा है वो। तो यहां उसको यह दिख रहा है ना, इसी कारण यहां यह दिखेगा तो गुण नहीं होगा, सिंपल सी बात है। तब जाके आपका ये वाला रूप बनेगा। क्लियर है ऐसे, ठीक है। तो यहां पर लोप नहीं हुआ, लोप नहीं होगा तो ये वाला रूप बन जाएगा। तो यहां दो रूप बनेंगे आपके, इसको मिलाकर के बन जाएगा, हर ई है इस तरह से। तो यहां पर आपको समझ में आ गई होगी कि जी कंडीशन दो एक साथ प्राप्त कैसे होती है और ये सपा सपाद सप्ताध्यायी के प्रति त्रिपादी कैसे असिद्ध होता है, ये आप उदाहरण से समझ गए होंगे। इससे सरल कोई तरीका नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आप इसको नोट कर लो, अच्छे से समझ लेना इसको, अपनी भाषा में आप अपने हिसाब से जैसा आपको समझ में आया वैसे आप उतार लेना इसको, नोट्स बना लेना, और नहीं समझ में आया तो आप पूछ सकते हैं हमसे, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए इसमें थोड़ा सा और मैटर बचा हुआ है। अब मैं आपको अष्टाध्यायी का पूरा विभाजन वैज्ञानिक तरीका से बता रहा हूं कि इसमें जो हमारे टोटल आठ पाद हैं, उन आठ पादों में प्रत्येक में कितने सूत्र हैं और क्या विषय वस्तु है, एक बार वो नोट कर लीजिए आप। यहां पर देखिए अध्यायवार विभाजन, अध्यायवार विभाजन, ऐसे आप नोट डाल लीजिए, इसमें टॉपिक डाल लो, अध्यायवार विभाजन। यहां पर आपकी क्रम संख्या हो जाएगी, ठीक। इसमें आप लिखेंगे यहां पर सूत्र संख्या, नहीं अध्याय लिखो पहले, सॉरी अध्याय लिख लेते हैं यहाँ पर हम, फिर उसी के आगे सूत्र लिख लेंगे, अध्याय और यहाँ पर सूत्र संख्या कितने हैं, ठीक। और यहाँ पर विषय वस्तु, यानी कि उस अध्याय में विषय वस्तु क्या है, विषय वस्तु, ठीक है। ऐसे देखिए यहाँ पर हम देख रहे हैं पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांच, छः, सात और आठ, ये आठ अध्याय हम इसमें देखेंगे। तो यहां पर देखिए प्रथम अध्याय, प्रथम अध्याय, यहां पर द्वितीय अध्याय, ठीक है, यहां पर आपका तृतीय अध्याय, यहां पर आपका चतुर्थ अध्याय, यहां पर आपका पंचम अध्याय, यहां पर आपका षष्ठम अध्याय, यहां पर आपका सप्तम अध्याय, ठीक है, और यहां पर आपका अष्टम अध्याय, ठीक। ये आपके आठ अध्याय हो जाते हैं। अब देखो प्रथम अध्याय में जो सूत्र हैं वो है तीन सौ इक्यावन सूत्र टोटल, याद रखना। पहला जो अध्याय है इसमें आपको टोटल तीन सौ इक्यावन सूत्र मिलेंगे। अब ये किससे रिलेटेड है, इसमें मिलेगी संज्ञा और परिभाषा, संज्ञा व परिभाषा, यानी संज्ञा से संबंधित और जितनी भी परिभाषाएं वो आपको यहां मिलेंगी पहले अध्याय में, और इसमें तीन सौ इक्यावन सूत्र आपको मिलेंगे। दूसरा अध्याय देखिए, दूसरे अध्याय में आपको मिलेंगे दो सौ अड़सठ। हमने आपको पहले ही कहा कि सबसे कम सूत्र आपको दूसरे अध्याय में मिलेंगे और सबसे ज्यादा छठवें अध्याय में, ये आपको बता दिया हमने। यहां पर आपको दो सौ अड़सठ मिलेंगे। यहां पर आपको समास व विभक्ति प्रकरण मिलेगा, समास व विभक्ति प्रकरण मिलेगा, ठीक है। समास और विभक्ति प्रकरण से रिलेटेड आपके दो सौ अड़सठ सूत्र हैं यहां पर। अब तीसरा हमारा अध्याय है, तीसरे अध्याय में आपको मिलेंगे छह सौ इकसठ सूत्र। कितने? सॉरी, छह सौ इकतीस सूत्र, छह सौ इकतीस, ठीक है। इसमें आपको तीसरे में मिलेंगे छह सौ इकतीस सूत्र मिलेंगे। अब ये इससे किससे रिलेटेड है भाई, इसमें क्या विषय वस्तु रहेगी, तो यहां लिखेंगे आप कृदंत प्रकरण, कृदंत प्रकरण, ये रहेगा आपका कृदंत प्रकरण, ठीक है। अब चलिए चतुर्थ वाला, तो चतुर्थ में क्या मिलेगा, चतुर्थ में मिलेंगे आपको छह सौ पैंतीस, इसमें चार ज्यादा हैं, छह सौ पैंतीस सूत्र आपको मिलेंगे। इसमें स्त्री व तद्धित प्रत्यय मिलेगा, स्त्री व तद्धित प्रत्यय आपको मिलेंगे यहां पर, समझ गए, स्त्री व तद्धित प्रत्यय मिल जाएंगे। अब पंचम अध्याय जो होगा उसमें आपको पंचम अध्याय में याद रखने का सबसे बढ़िया तरीका है पांच पांच पांच, यानी पांच सौ पचपन सूत्र हैं इसमें टोटल। कितना बढ़िया सिस्टम है। और इसके अंदर भी आपको स्त्री व तद्धित यानी कि एजन, यानी सेम है ऊपर से, ठीक है, जो आपके चतुर्थ में है वो का वही विषय वस्तु आपके पंचम में भी है। अब छठवां जो है, हमने आपको कहा कि सबसे ज्यादा सूत्र आपको छठवें में मिलेंगे, तो यहां मिलेंगे आपको सात सौ और छत्तीस, सात सौ छत्तीस सूत्र हैं, ठीक है। अब इसमें क्या मिलेगा, स्वर संधि व स्वर प्रक्रिया, यह मिलेगी विषय वस्तु स्वर संधि व स्वर प्रक्रिया। स्वर संधि पूरी की पूरी और स्वर की जो प्रक्रिया है हमारी पूरी की पूरी छठवें में मिलेगी। अब सातवां अध्याय देखिए, सातवें अध्याय में आपको चार सौ अड़तीस सूत्र मिलेंगे। कितने? चार सौ अड़तीस सूत्र मिलेंगे। इसमें अजंत और हलंत संधि मिलेगी, अजंत व हलंत, ठीक है। अजंत और हलंत प्रकरण पूरा का पूरा मिलेगा आपको। अजंत जितने भी शब्द हैं और हलंत जितने भी शब्द हैं उनका पूरा प्रकरण आपको यहां मिलेगा सप्तम में। चार सौ अड़तीस सूत्र मिलेंगे इससे रिलेटेड आपको। और लास्ट आपका अष्टम अध्याय है, इसमें मिलेंगे आपको तीन सौ उनहत्तर सूत्र, तीन सौ उनहत्तर सूत्र आपको मिलेंगे। यहां पर व्यंजन संधि और विसर्ग संधि है, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ठीक है। ये आपका पूरा का पूरा मैटर हो जाता है। अब इन सभी सूत्रों को यदि आप जोड़ते हैं तो आपके सूत्रों की संख्या हो जाती है, यहां पर आप एक बार जोड़ के देख लेना। देखिए पहले अध्याय में तीन सौ इक्यावन हो जाते हैं, दूसरे में आपके दो सौ अड़सठ हो जाते हैं, और यहां पर आपके छह सौ इकतीस और छठवें में आपको सात सौ छत्तीस जो कि सबसे ज्यादा है, उसके बाद में चार सौ अड़तीस सातवें में है और तीन सौ उनहत्तर आपके आठवें में है।
पाँच सौ पचपन और यहाँ
टोटल सबको जोड़ते हैं तो यहां पर हो जाता है तीन हजार नौ सौ तिरासी, तीन हज़ार नौ सौ तिरासी ये हो रहे सूत्र। अब इसमें आपको चौदह और जोड़ने हैं माहेश्वर सूत्र, तो चौदह जोड़ेंगे तो यहाँ चार और तीन सात, आठ और एक नौ, और नौ और ये तीन, यहाँ पर देखो ये वाली संख्या हो जाती है तीन हज़ार नौ सौ संतानवे संख्या हमारी टोटल हो जाती है। तो ये इस प्रकार से हमने अध्यायवार विभाजन आपको बता दिया कि अष्टाध्यायी के कौन से अध्याय में कितने सूत्र हैं और क्या विषय वस्तु है। यहाँ से भी सवाल बन सकता है, जब कठिन सवाल उसको पूछना होगा तो यहाँ से इस तरह का सवाल पूछा जाएगा कि चतुर्थ अध्याय में कुल कितने सूत्र हैं, पंचम अध्याय में कुल कितने सूत्र हैं, षष्ठम अध्याय में मुख्य विषय वस्तु क्या है, अष्टम अध्याय में मुख्य विषय वस्तु क्या है। ऐसे यदि पूछ लिया कि अजंत और हलंत प्रकरण किससे संबंधित है, सातवें अध्याय से संबंधित है। संज्ञा प्रकरण व परिभाषा किससे संबंधित है, पहले अध्याय से संबंधित है। इस तरह से इसमें जितने भी सवाल बन सकते हैं उनका सबको मैंने यहाँ पर समावेश किया है उनका, और उम्मीद है, आशा है, विश्वास है कि इनमें से बाहर आपको नहीं आएगा। बस ये याद होना चाहिए, आपके दिमाग में फिट होनी चाहिए सारी की सारी बातें, निश्चित रूप से आपका पेपर सही हो जाएगा। तो जो कुछ हम बता रहे हैं उसको आप नोट करते चलें, उसको समझते चलें, आप नोट्स बना सकते हैं, ठीक है, अच्छे से बार बार देखिए और अपने दोस्तों को भी बताइए, जिससे कि इस ज्ञान को आप जितना बांटोगे दोस्तों उतना ही इसमें वृद्धि होती है, कभी भी इसमें कमी नहीं होगी, क्योंकि यही माँ शारदे के इस ज्ञान की विशेषता है।
तो उनको भी फ़ायदा मिले।
तो तो इस तरह दोस्तों हमारी आज की क्लास संपन्न हो जाती है। आपने अच्छे से सुना, बहुत ही धैर्य से, धैर्य से आपने देखा है, सबके लिए धन्यवाद। और आगे जो भी क्लास रहेगी हमारी उसके लिए भी हम अच्छे से मेहनत करके आपको तैयार करेंगे क्लास को। आप अच्छे से देखते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इसमें कोई पैसा नहीं लग रहा है, आप उससे हमें मोटिवेशन मिलता है, हमारे एक परिवार बड़ा होता है तो उससे हमें और अच्छा काम करने का एक अंदर से प्रेरणा मिलती है हमें, तो वो काम आप कर सकते हैं। आपको हम मेहनत करके यहाँ पर सारा कंटेंट उपलब्ध करवा रहे हैं, तो एक छोटा सा काम आप कर सकते हैं। आप हमारे प्ले स्टोर पर जाकर के हमारे मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, वहाँ पे आपको टेस्ट मिल जाएंगे, ठीक है, फ्री टेस्ट मिलेंगे वहाँ पर और नोट्स मिल जाएंगे आपको पीडीएफ। इसके अलावा वीडियो क्लासेज भी मिल जाएंगी और इसके अलावा आपको लाइव क्लास भी वहाँ पर आपको मिल मिल जाएंगी दोस्तों। तो ऐसे करके आप जुड़ सकते हैं और जिससे कि आपको लाभ मिल जाएगा। इससे सस्ता और अच्छा आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि हम Second Grade का जो कोर्स है वो टोटल आपको साढ़े ग्यारह सौ रुपये में दे रहे हैं ऐप के ऊपर। उसमें सारा कुछ मैटर दे रहे हैं आपको, टेस्ट भी देंगे वहाँ पर, आपको क्लास भी देंगे, नोट्स भी आपको दिए जाएंगे वहाँ पर। साढ़े ग्यारह सौ कोई बहुत बड़ी रकम नहीं है, लेकिन उससे क्या है, थोड़ा सा हमारा जो खर्चा है वो इसमें से चलता रहेगा और आपको जो हम मेहनत कर रहे हैं वो तो ये मानो कि एक उसकी कोई कीमत नहीं है, लेकिन हमें संतुष्टि है कि आपको फ़ायदा मिल रहा है। आप जब सेलेक्ट हो जाओगे तो कभी तो याद रखोगे आप, बस यही हम चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो, फिर बाद में आपको लगे कि हाँ सर ने हमें बताया और उस रास्ते पे चल के हम सेलेक्ट हुए हैं, बस यही हम चाहते हैं दोस्तों। तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हो, अच्छे से आप तैयारी करें, मन से आप तैयारी करें। जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद, नमस्कार।